एक बार जो मैंने कमिटमेंट कर दी उसके बाद मैं अपने आप की भी नहीं सुनता। मैंने नहीं कहा भाई, Salman Khan ने कहा था और मानना पड़ेगा Salman Khan ने जो बोला वो करके दिखा दिया। जी हाँ दोस्तों, इस वक्त बॉलीवुड के जितने भी फैंस हैं सबका एक ही सवाल है कि राधे, सूर्यवंशी, 83 ये सब फिल्में कब रिलीज होगी, क्योंकि दोस्तों इस वक्त हिंदुस्तान के सभी सिनेमाघर बंद है, कोरोना वायरस के केसेस भी डेली बढ़ते जा रहे हैं, जिसके चलते ये उम्मीद लगाना तो बिल्कुल गलत नहीं होगा कि जो इंडिया के थिएटर है खास करके हिंदी बेल्ट वाले ये जून जुलाई या अगस्त तक तो बिल्कुल नहीं खुलेंगे। तो ऐसे में दोस्तों राधे, सूर्यवंशी और 83 कब रिलीज होगी? तो दोस्तों सूर्यवंशी और 83 का तो पता नहीं, लेकिन Salman Khan के राधे जिस डेट पे अनाउंस हुई थी उसी डेट पर रिलीज होगी। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि Salman Khan ने आज ऑफिशियली कंफर्म कर दिया है कि राधे फिल्म 13 मई यानी कि ईद के मौके पर ही रिलीज की जाएगी, लेकिन फिल्म की जो रिलीजिंग है उसमें थोड़ा फेरबदल कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, राधे फिल्म 13 मई को सिनेमाघरों में भी रिलीज होगी, साथ ही साथ ये फिल्म टीवी पर भी रिलीज कर दी जाएगी। टीवी पर कैसे इस फिल्म को देख सकते हो? तो दोस्तों आपको बता दूं कि राधे फिल्म को जी प्लेक्स पर रिलीज किया जाएगा, जहां पे आपको दो सौ निन्यानवे रुपये पे करना होगा। उसके बाद ये फिल्म आप घर बैठकर एंजॉय कर सकते हो। आप दो सौ निन्यानवे देने के बाद आप इस फिल्म को अकेले देखो या पूरे परिवार के साथ देखो या फिर पूरे मोहल्ले के साथ देखो, तीन सौ रुपये में इस फिल्म को आप एक बार देख सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे सवाल ये आता है कि जब ये फिल्म घर बैठे लोगों को देखने को मिल जाएगी तो क्या पब्लिक सिनेमाघरों में इस फिल्म को देखने जाएगी? स्वाभाविक सी बात है नहीं। दोस्तों सबसे पहली बात तो ये है कि ये फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज कहाँ होगी। इस वक्त हिंदुस्तान के सभी सिनेमाघर बंद है, महाराष्ट्र के बंद है, एमपी के बंद है, गुजरात के बंद है, राजस्थान के बंद है और जितने भी बड़े बड़े स्टेट है सभी दूर के सिनेमाघर बंद है। तो ऐसे में आपको लगता है कि तेरह मई तक सिनेमाघर खुलेंगे? इम्पॉसिबल है, खुल ही नहीं सकते। और अगर बाय चांस दो चार दस सिनेमाघर खुल भी जाते हैं हर एक स्टेट में, तो आपको क्या लगता है राधे फिल्म का पहले दिन का कलेक्शन कितना आएगा? पचास लाख, साठ लाख, सत्तर लाख, मैक्सिमम एक करोड़ या दो करोड़ रुपए। यानी कि राधे फिल्म का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन मुश्किल से दस करोड़ या पंद्रह करोड़ रुपए तक जाएगा। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं ताकि अभी जिस तरह के हालात है उससे देखते हुए। लेकिन दोस्तों यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल ये निकल के आता है कि आखिर राधे फिल्म ओटीटी और थिएटर दोनों जगह पे एक साथ क्यों रिलीज हो रही है? तो दोस्तों सबसे पहली वजह तो यह है कि Salman Khan ने राधे फिल्म के जो डिजिटल राइट है, थिएट्रिकल राइट्स है, सैटेलाइट राइट और म्यूजिक राइट, जितने भी राइट्स है वो सब जी स्टूडियो को दो सौ करोड़ में बेच दिए थे। अब जी स्टूडियो इस फिल्म को ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज करे या यूट्यूब पर रिलीज करे या सिनेमाघर में रिलीज करे, Salman Khan को घंटा फर्क नहीं पड़ता। Salman Khan Radhe फिल्म से दो सौ करोड़ रुपए कमा चुके हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सवाल ये आता है कि Salman Khan ने आखिर इस फिल्म को थिएटर और ओटीटी प्लेटफॉर्म दोनों जगह पे एक साथ रिलीज करने का अनाउंसमेंट क्यों किया? तो दोस्तों इसके पीछे की सबसे बड़ी वजह यह है कि हमारे हिंदुस्तान के जितने भी डिस्ट्रीब्यूटर और एग्जीब्यूटर है उन्होंने अभी दो एक महीने पहले Salman Khan को बाप बना लिया था और Salman Khan को ओपन लेटर लिखा था कि भैया Salman Khan आपकी फिल्म राधे को सिर्फ और सिर्फ सिनेमा घर में रिलीज करना, क्योंकि एक आप ही हो जो सिनेमा घरों में वापस से भीड़ इकट्ठी कर सकते हो। तो Salman Khan ने भी ताव में आकर बोल दिया था कि हाँ, राधे सिर्फ और सिर्फ थिएटर में रिलीज होगी और मैं सिनेमा घर वालों के साथ में हूँ। जिसके चलते दोस्तों यहाँ पे Salman Khan ने डबल गेम खेला, ये भी अनाउंस कर दिया है कि राधे फिल्म सिनेमा घर में रिलीज होगी और फिल्म ओटीटी प्लेटफॉर्म पर भी आएगी। पर दोस्तों सोचने वाली बात यही है कि जितने भी डिस्ट्रीब्यूटर हैं, जिन सब ने Salman Khan को माई बाप बना लिया था, उन सबके सिनेमाघर ही बंद है, तो राधे रिलीज कहाँ होगी? मतलब कि Salman Khan ने कितना दिमाग लगाया है कि लोगों को ये भी बोल दिया कि हाँ भैया मेरी राधे तो सिनेमा घर में ही आएगी, वही दूसरी तरफ इस फिल्म को ओटीटी पे भी रिलीज कर दिया। पर दोस्तों फिर भी सोचने वाली बात यह है कि अगर Radhe film first day first show ही ऑनलाइन रिलीज हो जाती है, उसके बाद इस फिल्म की पायरेसी नहीं होगी, उसी दिन फिल्म की पायरेसी हो जाएगी, उसके बाद इस फिल्म को सिनेमा घर में देखने कौन जाएगा? सिर्फ Salman Khan के जो ढाई हार्ट फैन है ना, वही इस फिल्म को देखने जाएंगे, बाकी सब लोग इस फिल्म को पायरेटेड वर्जन में देखेंगे या फिर टीवी पर देखेंगे। हालांकि पायरेटेड वर्जन में कोई भी फिल्म हो उसे नहीं देखना चाहिए, फिर चाहे वो Salman Khan की हो, अक्षय कुमार की हो, आमिर खान की हो, शाहरुख की हो, अजय देवगन की हो, किसी भी स्टार की हो, कोई भी फिल्म को पायरेटेड वर्जन में नहीं देखना चाहिए, क्योंकि एक फिल्म को बनाने के लिए करोड़ों रुपए लगते हैं और हजारों लोगों की मेहनत लगती है। इसलिए आप सबसे भी रिक्वेस्ट है कि राधे हो या सूर्यवंशी हो, किसी भी फिल्म का पायरेटेड वर्जन ना देखें। फिल्म को या तो आप ओटीटी प्लेटफॉर्म पर देखें जहां आपने सब्सक्रिप्शन ले रखा है, या फिर फिल्म की टिकट खरीद कर इस फिल्म को देखें।